नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूंगा उसका नाम है रेलटेल। तो रेलटेल कॉरपोरेशन लिमिटेड, आप सभी जानते हैं रेलटेल एक ऐसे कंपनी है जो टेलीकॉम सिस्टम को, रेल, रेल में जितने सारे टेलीकॉम सिस्टम है, जितने सारे इंटरनेट कनेक्शन है, उसके ऊपर कंपनी काम करते हैं। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे ब्रॉडबैंड कनेक्शन, साथ ही साथ वीपी, जो वीपीएन सर्विसेज है, साथ ही साथ टेलीकॉम सेक्टर, उसके साथ मल्टीमीडिया मीडिया नेटवर्क, तो इस तरीके से प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी, इस तरीके से कैटेगरीज के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। और सबसे ज़्यादा किसी का अगर ज़रूरत है वो रेलटेल के ऊपर है। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि रेलवे कंपनी के बाकी हाँ, जितने सारे रेलवे कंपनी है उसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, हमेशा आपको ज़्यादा से ज़्यादा हर टाइम में आपको रेलटेल का ज़रूरत पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर रेलटेल कनेक्शन ठीक ठाक ना करे, काम अगर ना करे तो रेलवे का जो सिस्टम है वो बंद हो जाएगा। क्योंकि एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन में जो कनेक्शन है वो इसी, इसी के माध्यम से होते हैं। क्योंकि ट्रेन जब ट्रैक में चलते हैं, जो सिग्नलिंग सिस्टम के माध्यम से चलते हैं, वो टोटली रेलटेल के माध्यम से ही चलते हैं, क्योंकि इसका टोटली काम आ, इसी प्रोजेक्ट के ऊपर है। तो सोचिएगा आज घर बैठे हम आ, इंटरनेट के माध्यम से ट्रेन ट्रैक कर सकते हैं, कहाँ पे ट्रेन है। तो ये सारे चीज़ का किस बेसिस में हो पाए, वो टोटली रेलटेल के माध्यम से हो पाए। तो ऑब्वियसली इस कंपनी के ऊपर एक हाई ग्रोथेबल सिचुएशन फ्यूचर में देखने को मिलेगा। शायद, शायद इसीलिए इंस्टीट्यूशन जैसे एफ I S और डी एस के पास होल्डिंग धीरे धीरे करके बढ़ता हुआ देखने को मिला। अभी कहेंगे सर इसको बढ़ना कहते हैं कोई, 1.4% तो एफ I S के पास और डी एस के पास, माने मतलब म्यूचुअल फंड के पास 2.96%, इसको कोई बढ़-, बढ़ता हुआ, आ, बोलेगा क्या? हाँ बिल्कुल आपके पास सही है, इ-, इसको बढ़ता हुआ नहीं बोलेगा। फिर भी आ, मैं जरूर कहूँगा कि प्रोमोटर जो इसका होल्डिंग है 72%, इस होल्डिंग कम है और पब्लिक के पास ज़्यादा है। जब इस कंपनी का धीरे धीरे ग्रोथ होगा, जैसे आर एफ सी में आज देखेंगे या इंस्टीट्यूशन के पास ज़्यादा होल्डिंग्स है, क्यों? क्योंकि आर एफ सी आज एक लार्ज के ब्लू चिप टाइप कंपनी बन चुके हैं। तो उसी तरीके से अगर एक कंपनी भी उसी तरीके से सिचुएशन बनाए, आज 14,000 का कंपनी है, कल मान के चलिए 40,000 कम-, करोड़ का कंपनी बन गया, तो इस कंपनी के ऊपर भी ट्रस्ट करना स्टार्ट कर देंगे इंस्टीट्यूशन। और मज़ेदार बात यही है कि इस कंपनी के ऊपर अगर मैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ, देखिए आप प्रोजेक्ट वर्क सर्विसेज के ऊपर 50% और टेलीकॉम सर्विसेज के ऊपर 49%, ओवरऑल 50-50% का कंपनी का काम है। और साथ ही साथ एन एल जो डी, एन एल डी जो सर्विसेज है उसके ऊपर 28% और साथ ही साथ अदर्स इनकम के ऊपर 32% और देखा जाए तो income from railway, income for railway project के ऊपर 8.2% और जो आईपी सर्विसेज है जो इंटरनेट के लिए जो आईपी सर्विसेज दिया जाता है तो उसके ऊपर टेन परसेंट और बाकी आईपीएस सर्विसेज के ऊपर कंपनी का ट्वेंटी परसेंट के आसपास बिजनेस हो रहा है। तो बिजनेस अलग-अलग कैटेगरीज में फैला के रखे हैं, ये अच्छी बात है क्योंकि बिजनेस को हमेशा डाइवर्सिफाइड करके रखेंगे और सेम सेक्टर के ऊपर, ऐसे नहीं कि जूते का बिजनेस कर लिया उसके साथ साथ एफएमसीजी का भी बिजनेस कर लिया, तो वो अलग-अलग कैटेगरीज होगा। तो कहने का मतलब है एक ही कैटेगरीज के ऊपर अलग-अलग सेक्टर के ऊपर काम कर रहे हैं, अलग-अलग कैटेगरीज के ऊपर काम कर रहे हैं, तो उसका बिजनेस स्टेबल बन सकता है। तो बाकी देखिए इस कंपनी के जो परफॉर्मेंस है, एक एक बात मैं आपको परफॉर्मेंस के बेसिस के बारे में बात करूँ तो R O E and R O C दोनों आपको बेस्ट दिखेगा। लास्ट फाइव ईयर से लेकर करंट ईयर तक कंटिन्यूसली एक ही रेंज को कंपनी मेंटेन किया और नेट प्रॉफिट भी देखिए दस से ग्यारह परसेंट के आसपास है। और सबसे मज़ेदार बात यही है कंपनी के पास एक रुपया भी कर्जा नहीं है और इस सारे कारण के वजह से कंपनी के मैं क्वार्टरली रिजल्ट चेक किया जहाँ पे मुझे धमाका रिजल्ट दिखा। 395 से 414, उसके बाद 454, अभी 668। तो एक अलग लेवल का प्रॉफिट सेल्स ग्रोथ देखने को मिले, अलग लेवल का एक्सपेंस ग्रोथ देखने को मिले और नेट प्रॉफिटेबिलिटी जो 69 करोड़ से 67 करोड़ बना, 32 करोड़ बना और 62 करोड़ बना। तो एक अलग लेवल का नेट प्रॉफिटेबिलिटी भी यहाँ पे देखने को मिला है। तो सारे पॉइंट्स को एक साथ में एक साथ में अगर जोड़ूं तो मुझे जो डेटा देखने को मिला नेट प्रॉफिट का, वो बेस्ट तरीके से डेटा देखने को मिला है। अभी इस कंपनी के जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है उसके बारे में बात करूँ तो देखिए यहाँ पे एक रेंज बना था, तब मैंने आपको बताया कि इस रेंज जब ब्रेकआउट करेगा तो मैं एंट्री लूंगा। तो फाइनली यहाँ पे हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट किया और ब्रेकआउट करने के बाद वो धीरे धीरे करके ऊपर गया और इसी रेंज के ऊपर फिर से एक बार देखिए एक रेंज क्रिएट किया। अभी रेंज क्रिएट किया, इस रेंज क्रिएट करने के बाद फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि इस लेवल में मैंने क्या एंट्री लिया? बिल्कुल नहीं, मैंने एंट्री इसीलिए नहीं लिया क्योंकि मुझे चाहिए इस हायर लेवल से जो रिटेस्ट किया इसके बाद मुझे ग्रीन कैंडल चाहिए और ग्रीन कैंडल हाई वॉल्यूम के साथ चाहिए, तब मैं एंट्री लेने वाला हूँ। और मेरा स्टॉप लॉस छोटा सा नीचे रहेगा और टारगेट मेरा यहाँ पे जितना स्टॉप लॉस रहेगा उससे तीन गुना मैं टारगेट लेकर चलूँगा। तो ऑब्वियसली कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, तो बाकी इस कंपनी के ऊपर जब कोई मैं ट्रेड लूँगा मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है इजी डी प्लानर और इसके ऊपर मैं पहले आपको अपडेट दे चुका हूँ कि इस कंपनी के ऊपर एक पैटर्न क्रिएट हो चुके हैं जो जिसको shoulder cum head cum shoulder कहा जाता है। तो shoulder cum head cum shoulder इस पैटर्न को फॉलो करके मैंने यहाँ पे एंट्री लिया हूँ और एंट्री कुछ इस तरीके से बना। यहाँ पे देखिए एक ब्रेकआउट हुआ और इसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ। जब रिटेस्ट किया, इस रिटेस्ट लेवल में मैंने एंट्री लिया, ग्रीन कैंडल के ऊपर मैंने एंट्री लिया और देखिए एंट्री होने के बाद एक ही रेंज के ऊपर कंपनी बहुत दिनों तक वेट कर रहा है। कोई बात नहीं, कंपनी के ऊपर वेट करेंगे, वेट करने के बाद ब्रेकआउट होगा तब टारगेट अचीव होगा। तो टारगेट आ, मेरा जो टारगेट है वो 60 के आसपास है और जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन 23% के आसपास। तो बेस्ट तरीके से टारगेट यहाँ पे मिल सकता है क्योंकि शानदार तरीके से टारगेट जो मिलने का चांसेस है वो, और सबसे बड़ी बात है कंपनी की जो प्रीवियस स्विंग हाई है उसी के नीचे टारगेट बन रहा है, पहली बात। दूसरी बात, इस कंपनी का परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप चौंक जाओगे कि कंपनी ने एक बार ऐसे नहीं किया कि कंपनी के सेल्स में कुछ खराबी आए। हर साल में हर क्वार्टर में कंपनी सेल्स को बीट करते आगे बढ़े।
एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और जिसके बेसिस में 22 करोड़ से 40 करोड़ बना, 45 करोड़ बना, अभी 51 करोड़ बना। मतलब एक अलग लेवल का कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ हुआ। तो जब कंपनी कितना शानदार प्रॉफिट है, इतना शानदार बैलेंस शीट है, यहाँ पे 3 करोड़ रिजर्व था 2012 में, तो 10 साल के बाद कंपनी के रिजर्व चार सौ, साढ़े चार सौ करोड़ बन चुके हैं। 3 करोड़ से साढ़े चार सौ करोड़, एक बार अगर कैलकुलेट भी करेंगे तो साढ़े चार सौ करोड़, साढ़े चार सौ करोड़ से आप 3 से डिवाइड करेंगे तो डेढ़ सौ बन जाता है। तो यहाँ पे देखिए डेढ़ सौ मतलब 150 टाइम्स कंपनी ग्रोथ कर चुके हैं रिजर्व को। अभी देखिए कंपनी ने अभी तक कर्जा नहीं लिया था, फाइनली इस बार कर्जा लिया। तो क्वेश्चन यहाँ पे आएगा कि जो कर्जा लिया क्या उस कर्जे को वो मिटा सकते हैं? हाँ, इजीली तो मिटा सकते हैं क्योंकि कंपनी के हाथ में रिजर्व ज़्यादा है। तो रिजर्व को बेचकर वो नहीं मिटाएंगे क्योंकि कंपनी के हाथ में अगर देखेंगे कैश इक्विपमेंट में कितना पैसा है, 118 करोड़, और कंपनी कर्जा कितना लिया, 116 करोड़। मतलब इजीली खुद के जेब के जो, जेब में जो पैसा पड़ा हुआ है उस पैसे से कर्जे को मिटा सकते हैं। तो कोई चिंता करने का मेरे यहाँ पे हाँ, बात ही नहीं है क्योंकि कंपनी का तो परफॉर्मेंस अच्छा है, तो इसलिए मैंने आ, इस कंपनी के ऊपर ट्रेड लिया। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि कोई भी कंपनी के ऊपर एनालिसिस आपको ध्यान से करना है, उसके बाद डिसीजन लेना है। ऐसे नहीं कि कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न बना चलो मैं ट्रेड ले लेता हूँ, ऐसे बहुत सारे आपको पैटर्न्स दिख जाएगा, बहुत सारे आपको आ, इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स आपको दिख जाएगा। तो उसको देखकर काम मत करना, आपको कंपनी का फाइनेंशियल को देखकर उसके बाद टेक्निकल को देखकर काम करना पड़ता है, तभी आप सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकेंगे। तो देखिए नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है LTTS, जो एल एन टी ग्रुप के कंपनी है और एक IT sector के एक लार्ज कैप कंपनी है। इसका कंपैरिजन के हिसाब से देखो तो टॉप 7 में इसका नाम देखने को मिलेगा। तो कंपनी में खतरनाक परफॉर्मेंस इस बार देखने को मिला जो IT sector में बाकी कंपनीज नहीं कर पाए। जैसे देखिए कंपनी का सेल्स इस बार भी हाईएस्ट सेल्स देखने को मिला। तो हमें हमेशा मैं आपको पहले सेल्स क्यों दिखाता हूँ, क्योंकि सेल्स ही इंपॉर्टेंस है। आप किसी कोई भी बिजनेस कर लीजिए, कोई भी बिजनेस कर लीजिए, सेल्स अगर आपका ठीक नहीं है, अगर आपका रेवेन्यू ठीक नहीं आ रहा है, तो कुछ भी कर लीजिए आपका बिजनेस बड़ा नहीं हो पाएंगे। क्योंकि रेवेन्यू से अगर हर साल ग्रोथ होता आ, देखने को मिले, उसके साथ साथ एक्सपेंस को अगर कंट्रोल किया, उसके बाद अगर नेट प्रॉफिट हर साल ग्रोथ हो रहा है, तो सोचिएगा आपका बिजनेस पूरा के पूरा बिंदास चल रहा है और उस बिजनेस में आप अच्छा खासा पैसा भी बना रहा है। तो जब कंपनी खुद पैसा बना रहा है तो हम लोग भी उसके ऊपर बहती हुआ गंगा में हाथ धो लेना चाहिए। तो यहाँ पे कंपनी किस तरीके से पैटर्न्स क्रिएट किया ध्यान दीजिएगा, मैंने कहाँ पे टेल लिया वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो देखिए बहुत सारे लोगों ने मुझे इस पैटर्न्स के हिसाब से कमेंट्स किया, सर आप, आप हमेशा कप विद हैंडल पैटर्न्स के ऊपर टेल लेते हैं, तो क्या सही में ये कप विद हैंडल पैटर्न्स बना है? हाँ बिल्कुल बना।
क्योंकि कप विद हैंडल पैटर्न्स का मतलब ये नहीं कि पहले कप बड़ा होगा और छोटा सा हैंडल होगा, ऐसे बिल्कुल नहीं। हम लोग जो चाय और कॉफ़ी पीते हैं जिस कप में, उस तरीके से कप नहीं चाहिए, पैटर्न्स तो वही चाहिए कप के जैसे और हैंडल के जैसे। मगर यहाँ पे आपको ये देखना है जहाँ पे कप बना उसका लोअर साइड को मार्किंग करना और जहाँ पे हैंडल बना वो लेवल को टच नहीं करना चाहिए। अगर इसको टच कर लेते हैं तो इस पैटर्न को मैं यूज़ नहीं करता। तो टच नहीं किया, इसका मतलब फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और वो टारगेट को अचीव किया। तो एक शानदार तरीके से टारगेट कंपनी अचीव किया। तो कहने का मतलब है अगर आपको भरोसा है कंपनी के ऊपर तो आज नहीं तो वो कल टारगेट देंगे, क्योंकि जब ऊपर गया और नीचे आए तो मुझे बहुत सारे कमेंट्स आना स्टार्ट हो गया, तो सर आपका तो लॉस चल रहा है ना, तो इस तरीके से बहुत सारे कमेंट आ गया। तो कोई बात नहीं, मैं लॉस से डरता नहीं हूँ, क्योंकि मेरा हमेशा इन्वेस्टमेंट खुद के टोटल जो पोर्टफोलियो है उसमें फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट मैं हर कंपनी के ऊपर करता हूँ। हाँ, अगर कंपनी लार्ज कैप है, अच्छा कंपनी है, तो एट टू टेन परसेंट तक इन्वेस्ट कर देता हूँ। तो इसमें डरने के वाला कोई बात नहीं है, क्योंकि हम हमेशा डाइवर्सिफाइड करके रखेंगे तो आपको टेंशन नहीं होगा। अगर आप एक ही कंपनी दो, एक दो तीन कंपनी के ऊपर सारे पैसे लगा देंगे तो वहाँ, वहाँ पे आपको बहुत बड़ा टेंशन हो जाएगा। तो हमेशा आपको इस तरीके से सोचकर काम करना चाहिए। बाकी आप समझदार है, मेरे से ज़्यादा समझदार है, तो प्लीज़ समझदारी से काम लीजिए। मेरे तरफ से सारी चीज़ों को सीखिए, सारी चीज़ों, सारी चीज़ों को वेरीफाई करिए, उसके बाद काम करिए। ब्लाइंडली मेरे बात को सुनकर किसी भी ट्रेड ले लेंगे, ये बहुत बड़ा गलती आप कर रहे हैं। तो प्लीज़ ऐसे मत करिए, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन हूँ कि मैं आपको टिप्स दूँ और मैं आपको कोई भी सलाह दूँ कि हाँ इसके ऊपर बाई करिए, यहाँ पे एग्जिट करिए, वो आपके हाथ में है। मैं खुद का मेरा जो बाई सेल है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को सपोर्ट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।